दिली के उपमुकी मंतरी मनीश सिसोधिया मंगलवार को शिमला का दौरा करेंगे मनीश सिसोधिया ने ट्वीट कर इस बात की जौनकारी दी है साथ ही उन्होंने ये बताया कि वो शिम्ला में जुनता से समबाद भी करेंगे तो वहीं अपनी ट्विट में मनिश्टी सोधिया ने हिमाचल प्रदेश की सिक्षा व्यवस्था पर भी सवाल खड़ेंगे प्रदेश की सिक्षा व्यवस्था पर बयान दिया है आईडी भंडारी ने जुआनकारी देते वे बताया कि मंगलबाद मनिश्टी सोधिया शिम्ला दोरे पर आ रहे है और दोरान वो सिक्षा की व्यवस्था पर लोगों से सीधा संबाद करेंगे बुद्धपोडिमा के अफसर पर शिम्ला में सामाजुक संस्था ने एक रक्तदान शिविर कायज़न किया है इस मौके पर बड़ी संख्या में युवा रक्तदान करने के लिए उत्साहित नजरा है युवा उने आगे आकर के रक्तदान करते वे सभी से रक्तदान करने की अपिल्पी है इस अभियान के तहत संगड हड आसफास के गाउं में लोगों के बीच जवा करके उनसे च्वर्चा की गई है तो वहीं नौराध हर कॉलेज समेट विविन घोशनाय पुरी करने के लिए बीज़ेपी ने ताउने सीम जराम ठाकुर का आपहाद बिताया कसवाले के जंगलों में लगी भीशन आग पर काबू पानी की कोशिचे लगा ताजवारी है कंडा रोड पर धुन्ती गाउं के पास जंगलों में लगी आग धीरे धीरे धी हैशी इलाकों में बढ़ रही है आग की वज़े से यहां का नेचर कैम्प जलकर के पुरी तरह से राख हो चुका है वहरहाल थानिये लोग और दमकल विबाग की तीमे आग पर काबू पानी की कोशिच में जूठी है उना की गोविंद सागर जीर में एक यूबक की डूबने से मौत होने का मामला सामने आए है मृतकी पहचार पंजाब की शहीद भगत सिंग नगर जिले कामा गाउ निवासी प्रदीब कुमार के रूप में हुई है वहीं पुलिस ने गोता खोरों की मदद से चप को जील से बाहर निकाल लिया है और अब पुलिस ने केस दर्च कर मामले की जान शुनू कर दी है हिमाचल प्रदेश शिर्चेना के प्रदेश प्रमुक शिवदत विशिष्ट ने जिलाब मुख्याले के सरकेट हाउस प्रेस कॉन्फरेंस की है इस दोरान उन्होंने खालिस्तानी आतंकी गुरुपन तपन्वन्नू को हिमाचल में कदम रखने की चुनौती थी झाल झाल झाल